हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप? आपके अपने यूट्यूब चैनल पर मैं रवि आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, यह घटना चक्र का पूर्वावलोकन का यह तीसरा लेक्चर होगा और जो कि दो लेक्चर दे दिया गया है। अगर वो नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जा रहा है, नहीं तो प्ले स्टोर से देख लीजिएगा। तो चलिए बिना वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन है, मानव समाज विलक्षण है क्योंकि वह मुख्यतः आश्रित होता है। तो बताइए किस पे? संस्कृत पे, अर्थव्यवस्था पे, धर्म पे और विज्ञान पे, किस पे आश्रित होता है? तो ए ऑप्शन आपका ए नंबर सही हो जाएगा, संस्कृत पे आश्रित होता है। ठीक है दोस्तों, चलिए थोड़ा डिस्क्रिप्शन देख लेता हूँ। तो यहाँ कहा जा रहा है कि मानव समाज अपनी विशिष्ट संस्कृति स्थिति के कारण विलक्षण होता है। संस्कृति ही मानव की धारणाओं एवं रहन सहन का निर्धारण करती है और उसे प्राणी जगत में विशिष्ट बनाती है। चलिए संस्कृत, चलिए दूसरा नंबर क्वेश्चन है, हड़प्पा निम्नलिखित में से किन सभ्यता में संबंध है? हड़प्पा का किन सभ्यता से संबंध है? तो ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा, सिंधु घाटी सभ्यता से, इंडस वैली सिविलाइजेशन से यह संबंध रखता है हड़प्पा सभ्यता। या सिंधु घाटी सभ्यता कह लीजिए या हड़प्पा सभ्यता कह लीजिए, दोनों सेम है। तो आइए कुछ इसके बारे में पढ़ लेते हैं। तो हड़प्पा नामक पूरा स्थल सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित है। तो हड़प्पा किससे संबंधित है? सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित है। ठीक है दोस्तों, अगर देखा जाए दोस्तों, जो कि आप ऐसे एगो मैप बनाइए, यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे जम्मू कश्मीर से लेकर इधर आइए तो इधर आलमगीरपुर यानी यूपी, यूपी से लेकर इधर आइएगा तो इधर बलूचिस्तान यानी बलूचिस्तान से लेकर इधर आइएगा तो महाराष्ट्र तक हड़प्पा का क्षेत्र फैला हुआ है। ठीक है, यहाँ उत्तर में जो कि मांडा से लेकर आप देखेंगे दक्षिण में दैमाबाद तक, ठीक है, और पूरब में देखेंगे आलमगीरपुर से लेकर इधर देखेंगे सुतकांगो डोर तक। ठीक है, अगर ऐसे बात करें तो 1400 किलोमीटर, 1400 किलोमीटर तक फैला हुआ है। अगर ऐसे बात करें तो ऐसे में 1600 वर्ग किलोमीटर तक फैला हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए, तो इसमें हम लोग जो कि हड़प्पा निम्नलिखित में से किस सभ्यता से संबंध रखता है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सिंधु सभ्यता से। ठीक है, चलिए, हड़प्पा नामक पूरा स्थल सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित है। इस सभ्यता का प्रथम पुरातत्व तात्विक प्रमाण जो कि हड़प्पा से प्राप्त हुए हैं। सबसे प्रथम पुरातात्विक जो कि साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं, तो हड़प्पा से प्राप्त हुए हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए इसको दोस्तों सैंधव, सैंधव सभ्यता, हड़प्पा सैंधव सभ्यता के भी नाम से जानते हैं। हड़प्पा सभ्यता को सैंधव सभ्यता के भी नाम से जानते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसको याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, थ्री नंबर क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता संबंधित है। तो सिंधु सभ्यता किससे संबंधित है? तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा, आदि ऐतिहासिक युग से संबंधित है सिंधु सभ्यता। ठीक है दोस्तों, आदि ऐतिहासिक युग से सिंधु घाटी सभ्यता जो कि संबंधित रखता है। ठीक है, तो आदि ऐतिहासिक युग जो कि 2500 बीसी से लेकर, बीसी माने ईसा पूर्व से लेकर 600 बीसी तक चला था। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट है फोर्थ नंबर क्वेश्चन, सिंधु घाटी की सभ्यता गैर आर्य आर्य थी क्योंकि, ऑप्शन नंबर ए है सही आपका, वह क्या थी? नगरीय सभ्यता थी। सिंधु घाटी सभ्यता क्या थी? नगरीय सभ्यता थी। तो आप देख सकते हैं 2010 में uupsc में पूछा गया है। तो सिंधु घाटी सभ्यता क्या थी? नगरीय सभ्यता थी। और आप एक और याद रख सकते हैं, जबकि आर्य सभ्यता ग्रामीण सभ्यता थी। आर्य सभ्यता क्या थी? ग्रामीण सभ्यता थी। सिंधु घाटी सभ्यता क्या थी? नगरीय सभ्यता थी। और आर्य सभ्यता ग्रामीण सभ्यता थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता को आर्य से पूर्व की रखे जाने का महत्वपूर्ण कारण क्या है? तो महत्वपूर्ण कारण ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाता है, मृतभांड के कारण, जो कि सिंधु घाटी सभ्यता को आर्य के पूर्व रखे जाने का महत्वपूर्ण कारण है मृतभांड। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स नंबर, सिंधु घाटी संस्कृति वैदिक सभ्यता से भिन्न थी क्योंकि, यहाँ देखिए क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, सिंधु घाटी संस्कृति वैदिक सभ्यता से भिन्न थी क्योंकि, तो ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी। तो ऑप्शन ए में दिया गया है इसके पास विकसित शहरी जीवन की सुविधा थी, दूसरा में दिया गया है इसके पास चित्र लेखीय लिपि थी, ऑप्शन सी दिया गया है इसके पास लोहे और रक्षा शस्त्रों का ज्ञान का अभाव था। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी। ठीक है दोस्तों, चलिए थोड़ा डिस्क्रिप्शन देख लेता हूं। तो यहाँ कहा गया है कि सिंधु घाटी संस्कृति वैदिक सभ्यता से अनेक बातों से भिन्न रखती है। सिंधु घाटी सभ्यता नगरीय सभ्यता है, ठीक है दोस्तों, जबकि वैदिक सभ्यता ग्रामीण सभ्यता है। सिंधु सभ्यता की लिपि को क्या है? भावचित्रात्मक। सिंधु सभ्यता में क्या लिपि लिखी जाती थी? भावचित्रात्मक लिपि लिखी जाती थी। ठीक है, और वैदिक सभ्यता के लोग लोहे तथा रक्षा शस्त्र के विज्ञान के युक्त थे, जबकि सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोहे का अभाव था, लोहे से परिचित नहीं थे। ठीक है दोस्तों, चलिए सेवन नंबर क्वेश्चन है, हड़प्पा संस्कृति की जानकारी का प्रमुख स्रोत है। हड़प्पा संस्कृति का प्रमुख जानकारी का स्रोत क्या है? तो ऑप्शन नंबर सी आपका हो जाएगा, पुरातत्विक खुदाई। ठीक है, तो पुरातत्विक विभाग का यह काम है खोजना, तो पुरातत्विक खुदाई से जानकारी हड़प्पा सभ्यता से प्राप्त हुई है। खुदाई कहीं कहीं पे जाकर गड्ढा खोदते थे और यहाँ से जानकारी मिलती है, जो कि अगर बात करें तो पुरातत्व विभाग के जनक अलेक्जेंडर कनिंघम है। ठीक है दोस्तों, चलिए कहा गया है इसमें हड़प्पा सभ्यता की लिपि का वा, वाचन अभी नहीं हो सका, अतः सभ्यता संबंध अनेकों पुरा स्थलों से प्राप्त है। प्राप्त पुरावेश की हड़प्पा संस्कृति के विशिष्ट तत्वों पर प्रकाश डालते हैं। ठीक है, तो खास नहीं दिया गया है। चलिए एट नंबर में दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता पर प्रकाश डालता है, बताइए ऑप्शन। तो ऑप्शन बी नंबर आपका सही हो जाएगा, पुरातत्व संबंधी खुदाई, जो कि सिंधु घाटी सभ्यता पर प्रकाश डालता है। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी के नि, निवासियों की सभ्यता को जानने का मूल स्रोत क्या है, बताइए। तो मूल स्रोत है बर्तन, जेवर, हथियार और औजार, जो कि यहाँ से प्राप्त हुए हैं, इससे पता लगता है। चलिए वही कहा गया है डिस्क्रिप्शन में, आप पढ़ सकते हैं। चलिए अब दोस्तों आ गया कूट वाला प्रश्न। ठीक है, अब धीरे धीरे भारी होता जाएगा, तो आपके एग्जाम में कूट वाला प्रश्न बहुत पूछे जाते हैं। तो आइए दस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, हड़प्पा सभ्यता की उत्पत्ति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा जो जोड़ी है सही नहीं है, क्या है, सही नहीं है। तो अब बताइए ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाता है। ठीक है, हड़प्पा सभ्यता में ने मेसोपोटामिया सभ्यता से प्रेरणा ली। हड़प्पा सभ्यता जो है मेसोपोटामिया सभ्यता से जो है प्रेरणा ली। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वही कहा गया है डिस्क्रिप्शन में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहा गया है, चलिए सूची वन को सूची दो से सम्मिलित कीजिए, सूचियों के नीचे दिए गए कूट को सही सही उत्तर चुनिए। तो आइए यहाँ से हम लोग देखते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पे बहुत अच्छा से दिया गया है। देखिए ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। देखिए यहाँ हड़प्पा जो कि दयाराम सहनी ने जो कि खोजी थी, कितने में, उन्नीस सौ तेईस से चौबीस ईस्वी में और उन्नीस सौ चौबीस से पच्चीस ईस्वी में। ठीक है, हस्तिनापुर जो कि बी बी लाल उन्नीस सौ पचास से बावन के बीच में खोजी। तक्षशिला जो कि जॉन मार्शल उन्नीस सौ तेरह से उन्नीस सौ चौंतीस के बीच में खोजी थी। कौशाम्बी जो कि एन जी मजुमदार जो कि उन्नीस सौ छत्तीस से उन्नीस सौ सैंतीस में खोजी थी। ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं। तो कहाँ से चांदी की उपलब्धता का प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं? तो ऑप्शन नंबर आपका ए सही हो जाएगा। तो हड़प्पा संस्कृत संस्कृति में जो कि चांदी चांदी की उपलब्धता का प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए इसमें थोड़ा देख लेते हैं डिस्क्रिप्शन, जो कि यहाँ कह रहा है जो कि हड़प्पा वासियों को चांदी की जानकारी थी, ठीक है। मोहनजोदड़ो और हड़प्पा के निवासियों के मध्य इसके विधिवत प्रयोग के साक्ष्य मिले हैं। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के निवासी जो लोग थे वहाँ से साक्ष्य मिले हैं चांदी के, ठीक है। ये लोग जो कि राजस्थान की जावर और अजमेर खानों से चांदी की प्राप्त करते थे। कहाँ से? राजस्थान से, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है हड़प्पा में निम्नलिखित सॉरी हड़प हड़प्पा में मिट्टी के बर्तनों पर सामान्य किस रंग के, का उपयोग हुआ था? तो बताइए ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, लाल रंग, ठीक है। तो हड़प्पा से जो कि लाल रंग के टुकड़े मिलते हैं, ठीक है। चलिए लाल रंग के कपड़े भी मिले हुए हैं, ठीक है। यहाँ बोल रहा है मिट्टी के बर्तनों पर लाल रंग के चारकोल परत चढ़ाई जाती थी, ठीक है। तो वही बोल रहा है दोस्तों। चलिए तो यही देखिए मृतभांड वही हुआ बर्तन, तो वही डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप लोग पढ़ लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है चौदह नंबर क्वेश्चन क्या है, मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है? मूर्ति पूजा का आरंभ है जो अभी देख रहे हैं आधुनिक में मूर्ति पूजा कहीं कहीं पे होता है, मूर्ति बैठाकर पूजा किया जाता है, वह कब से आरंभ हुआ था? ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, पूर्व आर्य से संब-, ये संबंध रखता है, ठीक है। तो यहाँ डिस्क्रिप्शन में कहा गया है कि मूर्ति पूजा का प्रारंभ पूर्व आर्य काल से माना जाता है। सैंधव सभ्यता में, सैंधव सभ्यता जो कि हड़प्पा सभ्यता का ही नाम है, ठीक है दोस्तों। तो मूर्ति पूजा प्रचलित थी, इसके उदाहरण अनेक सैंधव पुरा स्थलों से प्राप्त मातृ देवी की जो कि मृग, मृग मूर्तियाँ हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित पशुओं में किस एक का हड़प्पा संस्कृति में पाई, पाई मोहरों और टेराकोटा कलाकृतियों में निरूपण है नहीं हुआ था? तो बताइए ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाता है, गाय का, ठीक है दोस्तों। गाय का जो कि हड़प्पा संस्कृति में मोहरों का उपयोग नहीं किया गया था, ठीक है दोस्तों। चलिए यहाँ पे देख लेते हैं हम लोग हड़प्पा संस्कृति की मोहरों एवं टेराकोटा कला संस्कृतियों में गाय का चित्रण नहीं मिलता है, जबकि हाथी, गेंडा, बाघ, हिरण, घोड़ा आदि का आकलन मिलता है, इसका मोहर मिलता है, ठीक है दोस्तों। और गाय का जो कि मोहर नहीं मिलता है, ठीक है। चलिए कूटनीति वाला प्रश्न है, चलिए तो बताइए मिलान कीजिए। तो आइए यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं, तो ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। देखिए जो कि दो को, एक को दो में लगाइए तो लोथल जो कि गोदीवाड़ा में जाएगा, ठीक है। और बी को लगाइए ए में, तो कालीबंगा से जोते हुए खेत के प्रमाण मिले हैं। धौलावीरा जो कि यहाँ पे हड़प्पा की लिपि के बड़े अक्षर मिले हैं, चित्रों मिले हैं। और थ्री में जाएगा बनावली से क्या मिले हैं, पक्की मिट्टी के बनी हुई हल के की प्राकृतिक के साक्ष्य मिले हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटीन को नंबर क्वेश्चन कहता है एक जूते हुए खेत की खोज की गई थी, तो कहाँ पे की गई थी? तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाता है, कालीबंगा से, जो कि जोते हुए खेत का प्रमाण मिलता है। ठीक है दोस्तों, कालीबंगा से क्या मिलता है? जोते हुए खेत का प्रमाण मिलता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि कूट वाला प्रश्न है, तो बताइए ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाता है। तो देखिए ए, ए को आप मिलाइए, एक को एक से मिलाइए, हड़प्पा से आठ हटी जो कि समाधान मिले हैं। ठीक है, और लोथल, लोथल से जो कि गोदी, गोदी मिले हैं। ठीक है, और थ्री से जो कि कालीबंगा से जूते हुए खेत के प्रमाण मिले हैं, मोहनजोदड़ो से नर्तकी की मूर्तियां मिले हैं। चलिए, तो वही कहा गया है, देखिए यहाँ पे बहुत अच्छा सजाया गया है। चलिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन भी कूटनीति वाला क्वेश्चन है, जो कि देखिए यहाँ पे हम लोग पढ़ लेते हैं। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए हड़प्पा जो कि रावी नदी के तट पे है, हस्तिनापुर गंगा नदी के तट पे है। ठीक है, नागा अर्जुन कोंडा जो कि कृष्णा नदी तथा कृष्णा नदी के तट पे है, और पैठ पैठन जो कि गो गोदावरी नदी से संबंधित रखता है। ठीक है दोस्तों, चलिए ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन जो कि ये भी कूट वाला प्रश्न है, जो कि बहुत कूट वाला प्रश्न दिया गया है और आपके एग्जाम में पूछे भी जाते हैं कूट वाला प्रश्न। ठीक है, तो आइए देख लेते हैं कूट वाला प्रश्न क्या कहता है इसमें, जो कि आइए देखिए ऑप्शन नंबर ए आपका सही है दोस्तों। ठीक है, तो ऐसे मिलाइए आप, तो एक एक को तीन से मिलाइए, हड़प्पा जो कि रावी नदी के तट पे है, दूसरा जो कि कालीबंगा घग्गर नदी के तट पे है, और तीसरा जो कि लोथल भोगवा नदी के तट पे है, और रोपड़ जो कि सतलज नदी के तट पे है। ठीक है दोस्तों, चलिए ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन का क्या कहता है कि हड़प्पा किस नदी के किनारे अवस्थित है? तो बताइए हड़प्पा किस नदी के किनारे अवस्थित है? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, रावी नदी के किनारे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty two number question. Twenty two number question क्या कहता है? ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन, सैंधव सभ्यता का महान स्नानागार कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो बताइए सैंधव सभ्यता हड़प्पा सभ्यता को ही कहते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, मोहनजोदड़ो से। ठीक है, तो क्या कहता कहा डिस्क्रिप्शन में कहा जा रहा है, सैंधव सभ्यता के महान स्नाना स्नान गार जो कि साक्ष्य मिले हैं यहाँ से मोहनजोदड़ो से। और इसकी लंबाई की बात करें तो दक्षिण की ओर पचपन मीटर है और चौड़ाई के बात करें तो तैंतीस तैंतीस मीटर पड़ता है पश्चिम दिशा की ओर। अगर देखिए दोस्तों स्नानागार ऐसा था दोस्तों कि उसमें आड़ी आड़ी प्लस्तर हो किया जाता था, रंगाई पेंट होता था और चारों आड़ी सीढ़ियाँ बनाई जाती थी और सीढ़ियाँ सीढ़ियाँ के चारों ओर कमरे बनाए जाते थे। तो बहुत उस उस समय भी इस तरह का फैसिलिटी था आधुनिक समय के जैसा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन कहता है आपसे, सॉरी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री कह रहा है विशाल स्नाना स्नानागार किस पुरातत्व स्थल में पाया से पाया गया है? तो ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा सही, मोहनजोदड़ो से, ठीक है। तो क्वेश्चन को सुनिए, विशाल स्नानागार किस पुरातत्व स्थल से पाया गया है? तो क्या है ऑप्शन में रोपड़, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और कालीबंगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा, मोहनजोदड़ो से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी फोर, सिंधु सभ्यता के बारे में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? असत्य है दोस्तों, नहीं और असत्य आता है तो वहां से आप पेन से घेरने का प्रयास करेंगे, तो ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाता है। लोहे, लोग क्या थे? लोहे से प्रसिद्ध थे। सिंधु सभ्यता से जो कि कथन मिलता है असत्य यहाँ पूछ रहा है, तो लोहे से प्रसिद्ध यहाँ लिख रहा है थे, तो लोहे से प्रसिद्ध नहीं थे सिंधु सभ्यता वाले लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहा जा रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि सिंधु घाटी सभ्यता जानी जाती है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। क्या है ऑप्शन नंबर डी? उपयुक्त सभी। अपने नगर नियोजन के लिए, मोहनजोदड़ो और हड़प्पा के लिए, अपने कृषि संबंधी कार्य एवं एवं अपने घरों अपने उपयोग के लिए, ठीक है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। फिर आज हम लोग पच्चीस तक कवर किए हैं, जो कि इसमें क्वेश्चन पूरा टोटल दिया गया है। बात करें तो पूरा टोटल क्वेश्चन इसमें सिक्सटी क्वेश्चन है दोस्तों। अगर सिक्सटी क्वेश्चन आप कवर कर लेते हैं, जो कि यह पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो आपका सिलेक्शन में से कोई नहीं रोक सकता है सिलेक्शन लेने के लिए। तो फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you, thank you so much watching this.